हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ने वाले हैं class 10 economics का चैप्टर नंबर सेकंड, जिसका नाम है sectors of the indian economy. हम इस चैप्टर को विजुअल्स और animation की मदद से काफ़ी अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि Economic activities क्या होती हैं। तो सिंपली ऐसी एक्टिविटीज़ जिन्हें करने से हमें पैसा मिलता है, मतलब जिन्हें हम पैसे कमाने के लिए करते हैं। जैसे कि आप इन एग्जाम्पल्स को भी देख सकते हो। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, ये अलग-अलग एक्टिविटीज़ कर रहे हैं इनकम को जनरेट करने के लिए। तो हम लिख सकते हैं those activities which are perform to generate income are called economic activities. अब दोस्तों जो Economic activities होती हैं उन्हें अलग-अलग तरीकों से क्लासीफाई किया जाता है। अगर हम देखें on the basis of nature, मतलब एक्टिविटीज़ का नेचर कैसा है, तो इस बेसिस पर Economic activities को तीन sectors में बांटा गया है। पहला है Primary sector, दूसरा है Secondary sector और तीसरा है Tertiary sector. और अगर हम देखें on the basis of employment condition, मतलब employment की कंडीशन कैसी है, तो इस बेसिस पर दो sectors में बांटा गया है, Organised sector और Unorganised sector. सिमिलरली अगर हम देखें on the basis of ownership, तो ownership के बेसिस पर भी Economic activities को दो sectors में बांटा गया है, Public Sector और Private Sector. I know आपको ये थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, बट don't worry, हम इन सारी चीज़ों को एक एक करके बहुत ही अच्छे से समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं Primary sector को। तो Primary sector वो सेक्टर होता है जो कि डायरेक्टली नेचर से कनेक्टेड होता है, जैसे कि agriculture, mining, dairy, fishing, forestry. तो ये जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो नेचर से रिलेटेड होती हैं। इसमें हम डायरेक्टली नेचर का यूज़ करके रॉ मटेरियल्स को प्रोड्यूस करते हैं। तो हम लिख सकते हैं when we produce something by exploiting natural resources, it is an activity of the primary sector. और हमें ये भी जानना ज़रूरी है कि जो ये Primary sector होता है वो बेस प्रोवाइड करता है बाकी अदर प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, जो हम कॉटन की टी शर्ट पहनते हैं वो किससे बनती है? कॉटन से। और कॉटन कहाँ से आता है? Primary sector से। मतलब Primary sector होगा तभी कोई अदर प्रोडक्ट बन पाएगा। चूँकि ये जो सेक्टर है वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, इसलिए इसे एग्रीकल्चर एंड Related sector भी कहते हैं। नेक्स्ट है Secondary sector. Secondary sector में वो एक्टिविटीज़ आती हैं जिसमें हम नेचर के प्रोडक्ट को चेंज करते हैं एक नई फॉर्म में, यानी कि एक फिनिश प्रोडक्ट बनाते हैं मैन्युफैक्चरिंग के थ्रू। इसलिए इस सेक्टर को इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहते हैं, क्योंकि इसमें इंडस्ट्रीज़ का काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। फॉर एग्जाम्पल, कॉटन से कपड़े बनाना, शुगर केन से शुगर और जैगरी बनाना। इसके अलावा car manufacturing, paper manufacturing, means जितना भी मैन्युफैक्चरिंग का वर्क होता है वो Secondary sector में आता है। तो हम लिख सकते हैं when natural products are change into other forms through manufacturing, it is an activity of the secondary sector.
नेक्स्ट है Tertiary sector. इसे हम सर्विस sector भी कहते हैं क्योंकि इसमें हम सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो इस sector में वो एक्टिविटीज़ आती हैं जो कि प्राइमरी एंड Secondary sector के डेवलपमेंट में मदद करती हैं बाय प्रोवाइडिंग सर्विसेज, जैसे कि ट्रांसपोर्ट, बैंक, इसके अलावा teachers, doctors, barbers, cobblers, lawyer. तो ये लोग सर्विस दे रहे हैं, ना कि कोई प्रोडक्ट बना रहे हैं। तो ये जो एक्टिविटीज़ हैं वो Tertiary sector में आती हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कंपेयरिंग द थ्री sectors. तो दोस्तों अभी तक हमने तीन sectors के बारे में डिस्कस किया, primary sector, secondary sector and tertiary sector. तो देश में इन तीनों ही sectors में काफ़ी ज़्यादा production हो रहा होता है गुड्स एंड सर्विसेज का, और तीनों ही sectors में बहुत सारे लोग काम भी कर रहे होते हैं। तो अब सवाल ये उठता है कि हम ये पता कैसे करेंगे कि तीनों ही sectors में कितना production हो रहा है गुड्स एंड सर्विसेज का। तो ये हम पता करते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की मदद से, यानी कि जीडीपी की मदद से। तो ये जीडीपी क्या होती है? I know आपने इसका नाम ज़रूर सुना होगा, पर ये थोड़ा कंफ्यूजिंग लगता होगा, बट don't worry, हम इससे बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। जैसे मान लो हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक किसान है, उसने 10 किलो गेहूँ उगाए। तो किसान क्या करता है, इन 10 किलो गेहूँ को बेच देता है पास वाले मिल को 20 रुपए में। फिर ये मिल वाला क्या करता है, इसका आटा बनाता है और उसे बेच देता है बिस्कुट की कंपनी को 30 रुपए में। और फिर जो बिस्किट की कंपनी होती है वो बाकी चीज़ों को ऐड करके बिस्किट बना देती है, जिनकी वो प्राइस रखती है 50 रुपये। तो यहाँ पर जो production प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गई। तो यहाँ पर जो आखिरी में हमारे पास फिनिश प्रोडक्ट निकल के आया उसे हम कहेंगे फाइनल गुड, और जो बीच में जो बेचा गया था फैक्ट्री और कंपनी को उसे हम कहते हैं इंटरमीडिएट गुड। तो ये बात याद रखना कि जब भी किसी भी कंट्री का production कैलकुलेट किया जाता है तो केवल फाइनल गुड्स की ही वैल्यू इंक्लूड की जाती है रेदर देन इंटरमीडिएट गुड्स, मतलब इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू इंक्लूड नहीं की जाती। तो हम लिख सकते हैं when we calculate the production of each sector we only added the value of final goods rather than intermediate goods. अब सवाल ये उठता है कि हम इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू को इंक्लूड क्यों नहीं करते? तो ये तो हम अपने आप से ही समझ सकते हैं, क्योंकि जो इंटरमीडिएट गुड की जो वैल्यू होती है वो ऑलरेडी एडजस्ट हो जाती है फाइनल गुड्स में, मतलब ऑलरेडी इंक्लूडेड होती है फाइनल गुड में, इसलिए हम इंक्लूड नहीं करते। तो अब हम जीडीपी की डेफिनेशन देखते हैं कि एक्चुअल में जीडीपी होती क्या है। तो हम इस तरीके से लिखेंगे, the value of the final goods and services produce within the country during one year is called GDP. मतलब एक साल के अंदर कंट्री में कितना production हुआ है फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज का, उनकी टोटल वैल्यू को ही हम जीडीपी कहते हैं। तो यहाँ से हमें एक बात तो क्लियर हो जाती है कि जिस भी कंट्री में जितना ज़्यादा production होगा उस कंट्री की उतनी ही बड़ी जीडीपी होगी, और जिस कंट्री में जितना कम production होगा उस कंट्री की उतनी ही कम जीडीपी होगी। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो वर्ल्ड में सबसे बड़ी जीडीपी है यूएसए की, यानी कि यूएसए टॉप पोजीशन पर आता है जीडीपी के मामले में। और वहीं अगर हम बात करें अपनी इंडिया की, तो वर्ल्ड में इंडिया की फिफ्थ सबसे लार्जेस्ट जीडीपी है।
यानी कि जीडीपी के मामले में इंडिया फिफ्थ पोजीशन पर आता है पूरे वर्ल्ड में। और इंडिया की जो जीडीपी है उसे मेज़र किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट की मिनिस्ट्री के द्वारा। हिस्टोरिकल चेंज इन sectors. दोस्तों, शुरुआती दौर में यानी कि आज से कई साल पहले लोग एग्रीकल्चर sector पर काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट थे। लोग खेती बाड़ी करके गुजारा करते थे। यानी कि हम कह सकते हैं कि इनिशियल स्टेज में इकोनॉमी का सबसे इम्पोर्टेंट sector था Primary sector. लेकिन फिर कुछ समय बाद इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन आता है, मैन्युफैक्चरिंग के लिए नई नई मशीनें आने लगती हैं, फैक्ट्रीज डेवलप होने लगती हैं। तो क्या होता है कि बहुत सारे लोग खेती बाड़ी छोड़कर फैक्ट्रीज में आकर काम करने लगते हैं, यानी कि फैक्ट्रीज की तरफ शिफ्ट होने लगते हैं। और धीरे धीरे लोगों के लिए जो Secondary sector था वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने लगता है। यानी कि एक शिफ्ट देखने को मिला लोगों का Primary sector से Secondary sector की तरफ। और आखिरी सौ सालों में हमें एक और शिफ्ट देखने को मिल रहा है जो कि है Secondary sector से Tertiary sector की तरफ। यानी कि अब जो लोग हैं वो सेकेंडरी को भी छोड़कर धीरे धीरे Tertiary sector यानी कि सर्विस sector की तरफ बढ़ने लगे हैं। और आज के दौर में जो सबसे ज़्यादा production हो रहा है वो Tertiary sector में ही हो रहा है और सबसे ज़्यादा लोग भी इसी sector में काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमें एक बेसिक पैटर्न देखने को मिला कि पहले लोग Primary sector में काम करते थे, फिर Secondary sector में काम करने लगे और आज के समय में सबसे ज़्यादा लोग Tertiary sector में काम कर रहे हैं। Rising importance of the tertiary sector of production. दोस्तों, अगर हम अपनी इंडिया की बात करें तो पिछले 40 सालों में तीनों ही sectors में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीजमेंट देखने को मिला है, पर सबसे ज़्यादा जो इंक्रीजमेंट देखने को मिला है वो मिला है Tertiary sector में। इसी से रिलेटेड आप इस ग्राफ को भी देख सकते हो। इसमें अगर हम ध्यान से देखेंगे तो शुरुआती दौर में यानी कि 1973-74 के टाइम पर तीनों ही sectors में बहुत कम production होता था, लेकिन आज के टाइम पर यानी कि 2013-14 का डाटा अगर हम देखें तो तीनों ही sectors में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो इंप्रूवमेंट हुआ है वो हुआ है Tertiary sector में, जैसा कि आप इस ग्राफ में भी देख सकते हो। अब हम देखते हैं कि जीडीपी में कौन सा sector कितना कंट्रीब्यूट करता है। तो आप इस ग्राफ को देखो। तो अगर हम देखें 1973-74 का डाटा तो जीडीपी का 40% जो शेयर था वो आता था Primary sector से। जीडीपी का 13% जो शेयर था वो आता था Secondary sector से, और जीडीपी का 47% जो शेयर था वो आता था Tertiary sector से। एंड अगर हम देखें कि आज के टाइम पर किस sector से कितना शेयर आता है तो हम देखते हैं 2030-40 का डाटा। तो अकॉर्डिंग टू दिस जीडीपी का 40% जो शेयर है वो आता है Primary sector से, 19% जो शेयर है वो आता है Secondary sector से, और 67% जो शेयर है वो आता है Tertiary sector से। तो इस ग्राफ से हमें क्या पता चला कि जीडीपी में सबसे कम कंट्रीब्यूट Primary sector करता है और जीडीपी में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट Tertiary sector करता है।
अब सवाल ये उठता है कि जो ये Tertiary sector है वो इतनी तेज़ी से ग्रो क्यों हो रहा है, इसके पीछे रीजंस क्या है, चलिए जानते हैं। पहला रीज़न है कि कुछ बेसिक सर्विसेज होती है, जैसे कि hospitals, schools, police stations, courts, banks etcetera. तो ये जो सर्विसेज होती हैं उनकी लोगों को बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि ये बेसिक सर्विसेज होती हैं और इन सर्विसेज को प्रोवाइड कराने की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है गवर्नमेंट के पास। तो गवर्नमेंट जब इनको डेवलप करती है तो ऑटोमेटिकली सर्विस sector इम्प्रूव होता है। दूसरा रीज़न है कि जब एग्रीकल्चर sector और इंडस्ट्रियल sector ग्रो होता है तो जो सर्विस sector है वो भी साथ-साथ अपने आप ग्रो होता है। तीसरा रीज़न है कि कई लोगों की इनकम बढ़ रही है, जिस वजह से लोग अदर सर्विसेज भी ऑप्ट करते हैं, जैसे कि खाना खाने के लिए बाहर चले जाते हैं, शॉपिंग करने चले जाते हैं, घूमने चले जाते हैं कहीं पर, पेरेंट्स अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने लगते हैं। तो इस वजह से अलग-अलग सर्विसेज ग्रो हो रही हैं, जिस वजह से सर्विस sector भी ग्रो हो रहा है। चौथा रीज़न है कि धीरे-धीरे information and communication technology grow हो रही है, जिस वजह से इससे रिलेटेड सर्विसेज भी ग्रो हो रही हैं। तो दोस्तों ये कुछ रीजंस हैं जिनकी वजह से जो Tertiary sector है यानी कि सर्विस sector है वो ग्रो कर रहा है। अब आप एक और ग्राफ को देखो, इससे हमें पता चलेगा कि किस sector में कितने लोग एम्प्लॉयड हैं, मतलब किस sector में कितने लोग काम कर रहे हैं। तो अगर हम देखें 1977-78 का डाटा, तो 71% लोग Primary sector में एम्प्लॉयड थे, 11% लोग Secondary sector में एम्प्लॉयड थे और 18% लोग Tertiary sector में एम्प्लॉयड थे। और अगर हम आज का डाटा देखें यानी कि 2017-18 का डाटा, तो 44% जो लोग हैं वो Primary sector में एम्प्लॉयड हैं, 25% लोग Secondary sector में एम्प्लॉयड हैं और 31% लोग Tertiary sector में एम्प्लॉयड हैं। तो इस ग्राफ से हमें क्या पता चला कि सबसे ज़्यादा लोग Primary sector में एम्प्लॉयड है। लेकिन देखो यहाँ पर एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है? अगर हम आज के टाइम से कंपेयर करें तो भले ही Primary sector में ज़्यादा लोग एम्प्लॉयड हैं, बट फिर भी सबसे कम production Primary sector में ही होता है, यानी कि जीडीपी में सबसे कम कंट्रीब्यूशन Primary sector ही करता है। तो ऐसा क्यों है कि Primary sector में ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं पर वो production बहुत कम दे पा रहे हैं? तो इसके पीछे बहुत सारे रीजंस हैं, पर एक जो मेन रीज़न है वो ये है कि जो ये Primary sector के लोग हैं वो अंडर employment यानी कि डिसगस्ड अनएम्प्लॉयमेंट से जूझ रहे हैं। तो ये अंडर employment या डिसगस्ड अनएम्प्लॉयमेंट होता क्या है, चलिए जानते हैं। जैसे मान लो एक खेत है, उसमें 7 लोग काम कर रहे हैं, लेकिन ज़रूरत केवल 3 लोगों की है। बाकी जो 4 लोग जो कि एक्स्ट्रा काम कर रहे हैं उनके होने या ना होने से production पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये जो लोग हैं उन्हें हम कहते हैं अंडर एम्प्लॉयड या डिसगस्ड अनएम्प्लॉयड। तो इन लोगों की जो संख्या है वो Primary sector में बहुत ज़्यादा है, इसलिए Primary sector में ज़्यादा तो लोग काम कर रहे हैं पर वो production उतना ही दे पा रहे हैं। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा।
How to create more employment, मतलब लोगों के लिए ज़्यादा employment कैसे पैदा किया जा सकता है। तो पहला है कि गवर्नमेंट छोटे-छोटे किसानों को चीप लोन्स दे सकती है और employment क्रिएट कर सकती है, क्योंकि पहले लोग साल में एक क्रॉप उगाते थे, लेकिन अब वो लोन के पैसों से ट्यूबवेल, फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड, टूल्स का यूज़ करके साल भर में दो तीन फसल उगा सकते हैं, जिससे वे पूरी साल एम्प्लॉयड रह सकते हैं। दूसरा तरीका है कि गवर्नमेंट डैम्स या कैनल्स बनवा सकती है, जिससे काफ़ी मजदूरों को रोज़गार मिलेगा और काफ़ी किसानों को अपनी फसलों को सींचने के लिए पानी मिलेगा। तीसरा तरीका है कि गवर्नमेंट ट्रांसपोर्टेशन और नए रोड बनवाने पर इन्वेस्ट कर सकती है, जिससे बहुत सारे लोगों को employment मिलेगा। एक तो मजदूरों को जो कि रोड्स बनाएंगे और दूसरा ऑटो एंड ट्रक ड्राइवर्स को जो कि अपनी सर्विसेज देकर अपना घर चलाएंगे। चौथा तरीका है कि गवर्नमेंट छोटी-छोटी इंडस्ट्रीज़ को सेटअप कर सकती है रूरल एरियाज़ में, जिससे गांव के लोगों को रोज़गार मिलेगा और उन लोगों को शहरों में नहीं भटकना पड़ेगा काम के लिए। पांचवा तरीका है कि गवर्नमेंट टूरिज्म को प्रमोट कर सकती है, क्योंकि इससे भी कई सारे लोगों को रोज़गार मिल सकता है। सिक्स्थ है कि गवर्नमेंट हेल्थ और एजुकेशन सेक्टर पर भी इन्वेस्ट कर सकती है। तो दोस्तों ये कुछ तरीके हैं जिनका इस्तेमाल करके गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा employment क्रिएट कर सकती है। पर दोस्तों ये लॉन्ग टर्म प्लान्स हैं, इसलिए गवर्नमेंट को इनको सेटअप करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। तो ऐसे में गवर्नमेंट ने बेरोज़गारी को ख़त्म करने के लिए एक शॉर्ट टर्म प्लान को भी लॉन्च किया था, जिसका नाम था मनरेगा, यानी कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, जो कि 2005 में स्टार्ट किया गया था। इस एक्ट के थ्रू गवर्नमेंट लोगों को राइट टू वर्क प्रोवाइड करती है, यानी कि लोगों को काम करने का अधिकार देती है। ये जो प्रोग्राम था वो इंडिया के 625 डिस्ट्रिक्ट में लॉन्च किया गया था। तो इस एक्ट के अकॉर्डिंग रूरल एरियाज़ में जिन लोगों के पास काम नहीं होता है उन्हें गवर्नमेंट हंड्रेड डे का employment प्रोवाइड कराते हैं। मतलब गवर्नमेंट ये वादा करती है कि कम से कम वो हंड्रेड डे का employment तो देगी ही देगी। और अगर इन केस गवर्नमेंट employment नहीं दे पाती है तो उन्हें अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस दिया जाता है, मतलब बिना काम कराए भी पैसे दे देती है गवर्नमेंट। तो मनरेगा की वजह से employment की जो समस्या थी उसमें रूरल एरियाज़ के अंदर काफ़ी सुधार देखने को मिला है। अब हम क्लासीफाई करते हैं economic activities को on the basis of employment condition. तो employment कंडीशंस के हिसाब से economic activities को दो sectors में बांटा गया है, Organised sector और Unorganised sector. सबसे पहले हम बात करते हैं Organised sector की। तो इस सेक्टर में जितने भी बिजनेस आते हैं वे सारे गवर्नमेंट के द्वारा रजिस्टर्ड होते हैं और इन्हें गवर्नमेंट के सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ता है, जैसे कि minimum wage act, factory act, labour law etcetera. इस सेक्टर में जितने भी लोग काम करते हैं उन्हें जॉब सिक्योरिटी मिलती है, मतलब बिना किसी वैलिड रीज़न के उन्हें जॉब से नहीं निकाला जा सकता। इस सेक्टर में लोगों को पेड हॉलीडे मिलती है। इसके अलावा फिक्स्ड वर्किंग आवर्स होते हैं, मतलब इनको लिमिटेड टाइम के लिए ही काम करना पड़ता है और अगर ये ओवर टाइम करते हैं तो उसके उन्हें अलग से पैसे मिलते हैं। इन्हें अच्छी वर्किंग कंडीशंस मिलती हैं और रिटायरमेंट के टाइम पर इन्हें पेंशन भी मिलता है।
वहीं जो Unorganised sector होता है वो बिल्कुल ही अपोजिट होता है। Unorganised sectors के बिजनेसेस गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड नहीं होते हैं और ना ही ये गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करते हैं। इस sector में लोगों के पास जॉब सिक्योरिटी नहीं होती है, इन्हें पेड हॉलीडेज़ भी नहीं मिलती है, इनके वर्किंग आवर्स भी फिक्स नहीं होते हैं और इन्हें ओवर टाइम करने के भी कोई एक्स्ट्रा पैसे नहीं मिलते हैं। इन्हें पुअर वर्किंग कंडीशंस में काम करना पड़ता है और ना ही इन्हें कोई पेंशन वगैरह मिलता है। तो यहाँ से हमें एक बात तो क्लियर हो गई कि जो Organised sector होता है वो बहुत ही अच्छा sector होता है, उसमें बहुत ही अच्छी जॉब्स होती हैं जिन्हें हर कोई करना पसंद करता है। वहीं Unorganised sectors में कोई भी व्यक्ति काम करना नहीं चाहता क्योंकि इसमें लोगों को उतनी अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं मिलती हैं। अब सवाल ये उठता है कि लोग Organised sector में काम क्यों नहीं करने लगते? तो इसके सिंपल से दो रीज़न है। एक तो Organised sector में जॉब की बहुत कमी है, तो ऐसे में सारे लोग तो Organised sector में काम नहीं कर सकते। दूसरा रीज़न है कि Organised sector में काम करने के लिए अच्छी स्किल्स या अच्छी नॉलेज चाहिए होती है, जो कि हर किसी के पास नहीं होती, इसलिए लोगों को मजबूरी में आकर Unorganised sector में काम करना पड़ता है। शायद इसीलिए जो हमारे पेरेंट्स होते हैं वो हमें अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड कराने के लिए मेहनत करते हैं ताकि हमें भी Organised sector में एक अच्छी जॉब मिल सके। अब हम देखते हैं how to protect workers of unorganised sectors. मतलब Unorganised sectors में जो वर्कर्स काम करते हैं उन्हें हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे हम देखें रूरल एरियाज़ में तो जो लैंडलेस एग्रीकल्चरल लेबरर्स हो गए, स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हो गए, शेयर क्रॉपर्स हो गए, आर्टिसंस हो गए, तो इन्हें गवर्नमेंट कैसे प्रोटेक्ट कर सकती है, इनकी कैसे मदद कर सकती है? पहला, गवर्नमेंट समय पर इन्हें सीड्स वगैरह प्रोवाइड करा सकती है, अलग-अलग एग्रीकल्चर इनपुट्स प्रोवाइड करा सकती है, इन्हें चीप लोन्स प्रोवाइड करा सकती है, प्लस स्टोरेज फैसिलिटीज़ दे सकती है। तो इस तरीके से गवर्नमेंट इनकी हेल्प कर सकती है। और अगर हम देखें अर्बन एरियाज़ में, तो अर्बन एरियाज़ में जो स्मॉल इंडस्ट्रीज़ होती हैं, कंस्ट्रक्शन साइट पर जो वर्कर्स काम करते हैं, ट्रेड्स और ट्रांसपोर्ट में जो लोग काम करते हैं, स्ट्रीट वेंडर्स हो गए, गारमेंट्स मेकर्स हो गए, तो इस तरीके के लोगों को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है अर्बन एरियाज़ में। तो ऐसे में गवर्नमेंट क्या कर सकती है, इनकी मदद कर सकती है। जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ होती हैं उन्हें सस्ते रॉ मटेरियल्स प्रोवाइड करा सकती है, प्लस मार्केटिंग में हेल्प कर सकती है। तो इस तरीके से अगर स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को फ़ायदा होता है तो ऑब्वियसली उसमें काम कर रहे वर्कर्स को भी फ़ायदा होगा। और जो अदर वर्कर्स हैं उनके लिए गवर्नमेंट लॉज एंड पॉलिसीज़ बना सकती है जिससे उन्हें सिक्योरिटी मिले। तो इस तरीके से जो गवर्नमेंट है वो इनकी हेल्प कर सकती है। इन सब के अलावा अगर हम कास्ट वाइज देखें तो Unorganised sector में सबसे ज़्यादा काम करते हैं एससी और एसटी कास्ट के लोग। तो ऐसे में गवर्नमेंट इन्हें सपोर्ट कर सकती है और ये इंश्योर कर सकती है कि जो ये एससी और एसटी कास्ट के लोग हैं उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन ना हो, उन्हें भी वही वेजेस मिले जो बाकियों को मिलती, मतलब इनके साथ किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन ना हो कास्ट के बेसिस पर।
अब दोस्तों Economic activities को एक और तरीके से क्लासीफाई किया जाता है, जो कि on the basis of ownership. Ownership के बेसिस पर Economic activities को दो sectors में बांटा गया है, जो कि है Private Sector और Public Sector. तो Private Sector में वो कंपनियां आती हैं जो कि किसी एक इंडिविजुअल या एक ग्रुप के द्वारा ओन की जाती हैं। इनका एकमात्र मोटिव होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना। For example Tata iron and steel company limited, Reliance industries limited, Wipro limited, ICICI bank limited. तो ये जो कंपनीज होती हैं वो Private Sector में आती हैं, क्योंकि ये गवर्नमेंट के द्वारा नहीं बल्कि किसी एक व्यक्ति या किसी एक ग्रुप के द्वारा ओन की जाती हैं। और वहीं जो Public Sector होता है उसमें वो चीज़ें या वो सर्विसेज आती हैं जो कि गवर्नमेंट के द्वारा ओन की जाती हैं। इनका मकसद होता है लोगों को सर्व करना, यानी कि लोगों की सेवा करना। फॉर एग्जाम्पल जितनी भी गवर्नमेंट की चीज़ें होती हैं, जैसे कि government schools, hospitals, post offices, Indian railways, तो ये सारी फैसिलिटीज़ गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है लोगों के भले के लिए। तो ये सब आता है Public Sector में। अब दोस्तों एक क्वेश्चन अराइज होता है कि जो ये गवर्नमेंट होती है उसके पास इतना पैसा कहाँ से आता है कि वो हमें ये सब कुछ प्रोवाइड करा देती है, जैसे कि बिजली, पानी, सड़क, रेलवे, स्कूल्स, हॉस्पिटल्स। तो ये जो सर्विसेज होती है वो गवर्नमेंट हमें फ्री ऑफ कॉस्ट देती है या फिर बहुत ही कम दाम में प्रोवाइड कराती है। तो आप कैसे प्रोवाइड कराती है? तो गवर्नमेंट हमसे लेती है टैक्स, इसीलिए गवर्नमेंट की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है हमें ये सब सर्विसेज प्रोवाइड कराने की, क्योंकि वो हमसे टैक्स ले रही है। अब एक और सवाल आता है कि क्या Private Sector ये सब सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करा सकता? नहीं कर सकता, क्योंकि इसके पीछे कारण है कि इन सर्विसेज को प्रोवाइड कराने में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होता है, जो कि किसी एक इंडिविजुअल या किसी एक ग्रुप की बस की बात नहीं है। और अगर ये मान भी लिया जाए कि किसी के पास इतना पैसा आ भी जाता है और वो हमें ये सर्विसेज दे भी देता है, तो क्या गारंटी है कि वो हमें ये सर्विसेज कम दाम में देगा? क्योंकि आप खुद ही सोचो कि अगर कोई करोड़ों रुपए इन्वेस्ट करेगा इन सर्विसेज के लिए तो ऑब्वियसली वो हमसे ज़्यादा रुपए चार्ज करेगा, क्योंकि उससे तो प्रॉफिट कमाना है। इसका आप एक एग्जाम्पल भी देख सकते हो कि जो गवर्नमेंट होती है वो हमें फ्री में या फिर बहुत ही कम दाम में पानी उपलब्ध कराती है, और वहीं जो प्राइवेट कंपनियां होती है वो मात्र एक लीटर पानी के लिए तीस रुपये चार्ज करती हैं। तो ऐसे में अगर गवर्नमेंट ये बेसिक सर्विसेज देना बंद कर दे तो बेचारे जो गरीब लोग हैं वो अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में गवर्नमेंट की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है इन बेसिक सर्विसेज को प्रोवाइड कराने की। और आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि जो ये Private Sector होता है वो काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट होता है Public Sector के ऊपर। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, इसके पीछे कारण है। देखो, कोई भी कंपनी या फैक्ट्री को जब भी सेटअप किया जाता है तो ये इंश्योर किया जाता है कि उस जगह पर बिजली, पानी, सड़क जैसी सुविधाएं उपलब्ध हैं या नहीं हैं। कोई भी कंपनी ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करना नहीं चाहती है जहां पर ये बेसिक सर्विसेज उपलब्ध ही ना हो।
तो ऐसे में गवर्नमेंट के लिए ये और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि ये सब सर्विसेज प्रोवाइड कराना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कंपनीज या फैक्ट्री सेटअप हो सके, जिससे लोगों को employment भी मिलेगा और production लेवल भी इंक्रीज़ होगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो ऐसे class 10 की वीडियोस आगे देखने के लिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।